Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि नवरात्रों में आप लोग कलश स्थापन या घट स्थापन कैसे करें। तो देवी पुराण के अनुसार माँ भगवती की पूजा अर्चना करते समय सर्वप्रथम कलश या घट की स्थापना की जाती है। घट स्थापना करना अर्थात नवरात्रि की कला विधि में ब्रह्मांड से कार्यरत शक्ति तत्व का घट में आवाहन करें। तो आइए जानते हैं कि आप लोगों को घट स्थापन के लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए होती है। तो सबसे पहले जौ बोने के लिए मिट्टी का पात्र, दूसरा जौ बोने के लिए शुद्ध साफ की हुई मिट्टी, उसके बाद पात्र में बोने के लिए जौ, चौथा घट स्थापना के लिए मिट्टी का कलश, पांचवा कलश में भरने के लिए शुद्ध जल और गंगा जल, छठा मोली, सातवां इत्र, आठवां साबुत सुपारी, नवा दूबड़ा घास, दसवां कलश में रखने के लिए कुछ सिक्के, ग्यारहवां पंचरत्न, बारहवां अशोक या आम के पांच पत्ते, तेरह कलश ढकने के लिए ढक्कन, चौदह ढक्कन में रखने के लिए बिना टूटे हुए चावल, पंद्रह पानी वाला नारियल, सोलहवां नारियल पर लपेटने के लिए लाल कपड़ा, सत्रह फूलमाला। तो आइए जानते हैं कलश स्थापना की विधि। सबसे पहले जौ बोने के लिए मिट्टी का पात्र ले लें। इस पात्र में मिट्टी की एक परत बिछाएं। अब एक परत जौ की बिछाएं। इसके ऊपर फिर मिट्टी का एक और परत बिछा लें। अब फिर एक परत जौ की बिछाएं। जौ के बीच चारों तरफ बिछाएं ताकि जो कलश के नीचे ना दबें। इनके ऊपर फिर मिट्टी की एक परत बिछाएं। अब कलश के कंठ पर मौली को बांध दें। कलश के ऊपर रोली से ओम का स्वास्तिक बनाएं। अब कलश में शुद्ध जल, गंगा जल भर दें। कलश में साबुत सुपारी, दूबड़ा घास, फूल डालें। कलश में थोड़ा सा इत्र भी डाल दें। कलश में पंच पंचरत्न डालें। कलश में कुछ सिक्के भी रख दें। कलश में अशोक या आम के पांच पत्ते रख दें। अब कलश का मुंह का ढक्कन बंद कर दें। ढक्कन में चावल भी भर दें। साथ ही साथ इसके बाद आप लोगों को नारियल पर लाल कपड़ा लपेट कर मूली से लपेट दें। अब नारियल को कलश पर रख दें। इसके बाद आप लोग कलश का स्थापन करें, अर्थात नारियल का मुख नीचे की तरफ रखने से शत्रुओं में वृद्धि होती है। नारियल का मुख ऊपर की तरफ रखने से रोग बढ़ते हैं, जबकि पूर्व की तरफ नारियल का मुख रखने से धन का विनाश होता है। इसीलिए नारियल की स्थापना सदैव इस प्रकार करनी चाहिए है कि उसका मुख साधक की तरफ ही रहे। ध्यान रहे कि नारियल का मुख उस सिरे पर होता है जिस तरफ से वह पेड़ की टहनी से जुड़ा हुआ होता है। अब कलश को उठाकर जौ के पात्र में बीचों बीच रख दें। अब कलश में सभी देवी देवताओं का आवाहन करें। हे सभी देवी देवता और माँ दुर्गा, आप सभी 9 दिनों के लिए इसमें पधारें। अब दीपक जलाकर कलश का पूजन करें। धूप बत्ती कलश को दिखाएं। कलश को माला भी अर्पित करें। कलश को फल और मिठाई अर्पित करें। इसी तरह अंत में कलश को इत्र समर्पित करें। उसके बाद जब कलश स्थापना हो जाएगी, फिर माँ दुर्गा की चौकी की स्थापना करनी चाहिए है, जो कि हमने आपको अपने दूसरे वीडियो में बताया है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।